सुना है वक्त किसी के लिए नहीं रुकता और वक्त का पहिया किसी के लिए भी नहीं थमता लेकिन आज हम पवित्र शास्त्र बाइबल में से एक ऐसी घटना को देखेंगे जहां यहोवा परमेशर ने वक्त को थाम दिया वो भी पूरे चार पहर तक अर्थात बारा घंटे आरिश है के वीडियो को पूरा देखें तो जैमसी की साथियों परमेशर कानूगरे एवम दया आप तमाम वीडियो देखने वालों पर होती रहे येश्यु मसी के नाम में आमेन साथियों हमारा आज का विशे है जब यहोवा परमेशर ने वक्त को रोक दिया था क्या है इ आईए हम वीडियो के माध्यम से देखते हैं तो साथियों ये कहानी उस समय की है जब यहोशु इस प्रिथवी पर था और एमोरियों समेथ युरुशलेम, एब्रोन, यमूर्द, लाकीश और एगलोन के पांच एमोरी राजाओं ने अपनी सारी सेना को इकठा किया और चढ़ाई कर दी और गिबोन के सामने डेरे डाल कर उनसे युद्ध छेड़ दिया ये यहोशु की किताब अध्याए 10 और उसके पांच वचन में वर्नित है और जब ये युद्ध छिड़ गया तो उस समय यहोशु गिलगाल नामक चगा में था तब गिबोन के निवासियों ने यहोशु से कहा कि अपना हाथ हम पर से मत हटा क्योंकि एमोरियों ने हमारे विरुद हाथ उठाया है हमें बचा ले हमारी सहायता करें तब यहोशु अपनी सेना समय गिबोन की तरफ निकल पड़ा और उस समय यहोवा ने यहोशु से कहा कि उनसे मत डर क्योंकि मैंने उन्हें तेरे हाथ में कर दिया है उनमें से एक पुरुश भी तेरे सामने नहीं टिक पाएगा उसके बाद यहोशु अपने शूर विरों समय उन पर तूट पड़ा यह पांच एमोरी राजाओं के साथ यहोशु का युद्ध था और फिर इसराइलियों ने गिबोन के पास इनका बड़ा सहार किया और जब वे भागने लगे तो उनका पीछा करके आजेका और मकेदा तक उनको मारते चले गए और जब वे इसराइलियों के सामने से भाग कर बैथरों की उतराई पर आए तब आजेका पहुँचने तक यहोवा ने आकास से बड़े बड़े पत्थर उन पर बरसाए और वे मारे गए और यहोशु अध्याए 10 और उसके 11 वचन के नुसार यहां तक लिखा है कि जितना साहार यहोशु और उसके साथियों ने किया था उससे भी अधिक ओलों से मारे हुए लोग थे अर्थात परमेशु अर स्वेम साथ साथ लड़ रहा था और इसराइलियों को बल दे रहा था यहोशु अध्याए 10 और 12 के नुसार जहां लिखा है जिस दिन यहोवा ने एमोरियों को इसराइलियों के वश में कर दिया उस दिन यहोशु ने यहोवा से इसराइलियों के देखते हुए इस परकार कहा कि हे सूर्य तू गिबोन पर और हे चंद्रमा तू आयालोन की तराई के उपर थमा रह और सूर उस समय तक ठमा रहा और चंदरमा उस समय तक ठहरा रहा जब तक कि उस जाती के लोगों ने अपने शत्रों से बदला ना ले लिया क्या ये बात या शार नामक उस्तक में नहीं लिखी है कि सूर अकाश मंदल के बीचो बीच ठहरा रहा और लगबग चार पहर तक ना डुबा ना तो इससे पहले कोई ऐसा दिन हुआ और ना उसके बाद जिसमें यहोवा ने किसी भी पुरुश की सुनी हो क्योंकि यहोवा तो इसराइल की और से लगता था तब यहोशू सारे इसराइलियों समेत गिलगाल की चावनी को लोट गया यानि कि यह शाम का वे वक्त था यह शाम का वे समय था जब सूर्य और चांद एक साथ होते हैं हमने भी कई बार अपनी आँखों से यह द्रिश देखा होगा जैसा कि आप इस पिक्चर में देख रहे हैं तो साथियों आज हमने वीडियो के मात्यम से यह जाना कि किस तरह यहोवा परमेश्वर ने यहोशू के कहने पर वक्त को थाम दिया यह पुवित्र शास्त्र बाइबल में यहोशू की किताब अध्याय दस में वरनित है आप से विंती है कि जब आप यह वीडियो देख लें उसके बाद बाइबल में इसे करमा नुसार पड़ें ताकि इस तीक तरीके से आप इस घटना को समझ सकें तो साथियों आपको हमारा आज का वीडियो ये कैसा लगा आप कमेंट सेक्शन में बताएं और वीडियो को लाइक करें सब्सक्राइब करें और अपने तमाम मसी भाई बेहनों में से शेर भी करें तो परमेशर अपने अनुग्रेब रहात आप तमाम वीडियो देखने वालों पर सदा सरवदा के लिए रखे रहें येशु मसी के नाम में आमेन